नमस्कार दोस्तों मैं मैश आज आपको TDS controller के बारे में जानकरी देने वाला हूँ TDS controller क्या है? कैसे काम करता है? TDS controller R-O में कैसे लगाए? R-O का TDS कितना होना चाहिए? उसे कैसे सेट करे या कैसे चेंज करे? ये पूरी जानकरी हमने इस वीडियो में आपको दी है वीडियो पुरा देखे जिससे आपके मन में कोई शंका न रहे ऐसे वीडियोज की जानकरी के लिए हमारे आपसे एक request है हमारे चैनल को like और subscribe करे और bell icon पे भी click कर दे जिससे आपको हमारी latest वीडियोज की जानकरी मिलती रहे दोस्तो आरो में TDS कंट्रोल होना बहुत ही ज़रूरी है और उतना ही ज़रूरी है आरो के पाने का TDS सही सेट करना अगर आरो के पाने का TDS सही सेट ना हो तो आपके शेर को इसकी क्या किमत चुकाने पड़ सकती है इस वीशे में अधिक जानकरी के लिए अलग से हमने वीडियो बनाई है उपर दिये हुए i button पे click करके आप उसे देख सकते हो अब आप ए समझ ले आरो के पाने का TDS कितना होना चाहिए और उसे केसे सेट करे आरो के पाने का TDS से लेके देड़ सो के बीच में होना चाहिए और उसे केसे सेट करना है एग अब हम देखेंगे सबसे पहले बात करते हैं TDS controller का आउरो में कैसे लगाना है TDS controller में in out होता है और यहाँ पे उपर screw लगाना है यहाँ पे आप arrow देख सकते हो right side में गया हुआ है मतलब यहाँ से नीचे से motor से pipe आएगा और उपर से जो है out से चला जाएगा तो इसे कुछ इस तरह से यहाँ पे set कर सकते हो यहाँ पे set किया हुआ है अल्रड़ी वही हम आपको दिखा रहे है अब बात करते हैं कि TDS controller में pipe के से joint होते है तो आप यहाँ पे देख सकते हो motor से pipe आया हुआ है out से out से जो pipe आया है वो जाता है आपके TDS controller में इंग कि ट्रैनों में जाने से पहले ुसी कि जांते हैं और मेंब्रें आऊजिंग में चला जाता है और ऊपर से यू चंबर में चला जाता है और UV chamber के जहाँ पे T joint है वहाँ पे आपका जो membrane housing है membrane housing का जो clean water आता है तो उसका pipe joint होता है अब UV chamber से जो है आपका पानी जाता है mineral cartridge में और mineral cartridge से जो है आपके tank में चला जाता है अब हम आपको दिखाएंगे आरो का T days कैसे कम करते है और कैसे बढ़ाते है left side में गुमाने के बाद जो है मतलब left side में गुमाने के बाद जो है T days lose होता है और उससे जो है आपके पानी का T days बढ़ जाता है उसी तरह आप उसे right side में गुमाते हो तो आपके पानी का T days कम हो जाता है इस तरह से आप T days कम जादा कर सकते हो अब बात करते हैं पाने का TDS के से चक करना है उसके लिए आपको जरूर थे TDS मिटर की तो यह TDS मिटर है जो आपको ओनलाइन मिल जाएगा या किसी भी ओटर प्रिपर शॉप से आप खरीच सकते हो कुछी इस तरह से आप TDS चक कर सकते हो तो अब यहाँ पे देख सकते हो इस आरो के पाने का TDS 25 है तो अब हमें इसे 50 to 150 के बिश में सेट करना है अगर आपको हमारी ये उडियो पसंद आई है तो हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए